आज की इस क्लास में हम कवयित्री गिरिजा कुमार माथुर की काव्यगत विशेषताएं पढ़ेंगे। काव्यगत विशेषताएं इन्होंने अपने काव्य में कौन से लक्षण बताए, कौन से गुण बताए, इस प्रकार से काव्यगत विशेषताएं बनती है। तो देख, पहली विशेषता बनेगी कि इनके काव्य में प्रेम और सौंदर्य, इन दोनों का भाव देखने को मिलता है। इन्होंने अपने काव्य में नई चिंतन धारा की अभिव्यक्ति हुई है। हमें इनके माथुर जी के काव्य में नवीन चिंतन धारा की अभिव्यक्ति हुई है। तो इस प्रकार आप दो विशेषता हो गई। पहली थी कि इनके काव्य में प्रेम तथा सौंदर्य का भाव देखने को मिलता है और माथुर जी ने माथुर जी के काव्य में नवीन चिंतन धारा की अभिव्यक्ति हुई है। तीसरी विशेषता बनेगी कि इन्होंने सहज, सरस और सरल शैली में काव्य की रचना की है। तो इन्होंने कौन सी शैली में काव्य की रचना की है? सरल और सहज और सरस, इन तीनों शैलियों को ध्यान में रखते हुए उन्होंने अपने काव्य की रचना की। नहीं, चौथी विशेषता बनेगी कि इन्होंने अनुप्रास, रूपक आदि के साथ साथ मानवीकरण, अलंकार का सुंदर प्रयोग अपने काव्य में किया है। एक बार और दोहरा लेते हैं कि इन्होंने सहज, सरस, सरल शैली में काव्य की रचना की और अनुप्रास, रूपक और अलंकार आदि के साथ साथ इन्होंने कौन सा मानवीकरण अलंकार का भी सुंदर प्रयोग अपने काव्य में किया है। तो हमने इनकी विशेषताएं देखी, तो आप इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और अच्छे से कंप्लीट करिए। अगले वीडियो में हम किसी और कवि की काव्यगत विशेषताएं देखेंगे। जब तक आप इसे अच्छे से कंप्लीट करिएगा।